जहां इंडिया टीम ने बीते दिनों अपनी ओडीआई स्क्वाड जो इंग्लैंड के खिलाफ खेलेगी उसका ऐलान कर दिया है, जिसमें 18 खिलाड़ियों के नाम शामिल हैं जो सभी एकदम गजब की फॉर्म में हैं, सिर्फ कुछ खिलाड़ियों को छोड़ के। लेकिन जो इंग्लैंड की तरफ से सबसे घातक गेंदबाज है इस समय मौजूदा वो है जोफ्रा आर्चर। उनको लेकर अपडेट सामने आई है कि इंग्लैंड के दिग्गज तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर को भारत के खिलाफ वनडे सीरीज से रेस्ट दिया जा सकता है। बता दें दोस्तों, इंग्लैंड टीम मैनेजमेंट इस बारे में पांचवा T20 खत्म होने के बाद फैसला ले सकती है। इससे पहले जोफ्रा आर्चर चोट की वजह से भारत के खिलाफ चौथा टेस्ट मुकाबला नहीं खेल पाए थे और उनके T20 series में खेलने को लेकर काफ़ी संशय की स्थिति बनी हुई है। हालांकि T20 series की शुरुआत से पहले आर्चर पूरी तरह फिट हो गए और अभी तक सभी 4 मुकाबले में उन्होंने हिस्सा लिया, ना ही हिस्सा लिया बल्कि वो इस वक्त 7 विकेट के साथ सीरीज में सबसे ज़्यादा विकेट चटकाने वाले गेंदबाज हैं, जबकि उनके पांचवें T20 मुकाबले में खेलने की पूरी उम्मीद है। ऐसे में हालांकि जोफ्रा आर्चर की T20 series के दौरान किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन टीम मैनेजमेंट उनके ऊपर ज़्यादा वर्कलोड नहीं डालना चाहती। जैसे टीम कभी रोहित शर्मा को आराम दे देती है, कभी जसप्रीत बुमराह को आराम दे देती है, तो ऐसे ही खिलाड़ी जोफ्रा आर्चर हैं जो उनकी टीम के महान खिलाड़ी हैं, इनको भी रेस्ट की ज़रूरत पड़ती है। ज़्यादा वर्कलोड हो जाएगा दोस्तों तो इंजरी का भी सामना करना पड़ सकता है। डेली मेल की खबर के मुताबिक इसी वजह से वनडे सीरीज़ के लिए उन्हें रेस्ट दिया जा सकता है, क्योंकि इस साल होना है T20 world cup और एशेज का भी आयोजन होना है। ऐसे में टीम मैनेजमेंट आर्चर को लेकर कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। अगर जोफ्रा आर्चर को रेस्ट दिया जाता है तो फिर इससे इंग्लैंड के अन्य तेज गेंदबाजों को भारतीय परिस्थिति में खेलने का मौका मिलेगा। अगला T20 और वनडे वर्ल्ड कप भारत में ही होना है, इसी वजह से ये और भी अहम हो जाता है जो कि सभी खिलाड़ी पहले से ही तैयार हो जाएं। दोनों टीमों के बीच 23 मार्च से वनडे सीरीज खेली जाएगी और आखिरी मुकाबला 28 मार्च को होगा। ये तीन ही मैच पुणे में ही खेले जाएंगे, यानी कि एक ही मैदान पर। अब टीम इंडिया के लिए कितनी राहत की सांस होगी जब जोफ्रा आर्चर नहीं खेलेंगे तो आने वाला समय ही बताएगा, क्योंकि जोफ्रा आर्चर अगर नाक में दम नहीं करते तो मार्क वुड भी कम नहीं है। Next 9 sports की रिपोर्ट।